हाय हेलो एवरीवन, कैसे आप सब लोग? I hope आप अच्छे होंगे। Welcome to Apni Kaksha. मैं आज आपको Inorganic Chemistry के अंदर जो एक चैप्टर हमारा जो कि अभी चल भी रहा है हमारे इस चैनल पे, वो है Chemical Bonding। Chemical Bonding के अंदर मैं आज आपको एक टॉपिक पढ़ाऊंगा जिसका नाम है intermolecular force. जो बच्चे मेरे बारे में नहीं जानते उनको मैं बता देता हूं, मेरा नाम है ओम पांडे। मैंने अपनी मास्टर्स कंप्लीट करी है आईआईटी दिल्ली से और मैं ग्रेजुएशन में गोल्ड मेडलिस्ट रहा। अब आगे चर्चा करते हैं अपने टॉपिक। मेरे टॉपिक का नाम होगा आज इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स। क्या बोला भैया मैंने? इंटरमॉलिक्यूलर। आज हम कुछ ऐसे फोर्स के बारे में बात करने वाले हैं जो डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल्स के बीच में लगते हैं। इंटरमॉलिक्यूलर का मतलब क्या हुआ? दो डिफरेंट या दो सेम मॉलिक्यूल्स के बीच में लगने वाले फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पे हम चर्चा करने वाले हैं। तो भैया इसी वजह से नाम में लिखा रहता है इंटरमॉलिक्यूलर। मतलब इंटर शब्द कब लगाते हैं? जब दो लोगों के बीच की कुछ चर्चाएं करनी हो, कुछ बात करनी। अब आ जाते हैं भैया नेक्स्ट पे। नेक्स्ट भैया हम क्या पढ़ने वाले हैं वो है van der Waals force of attraction. आप कहोगे आप तो कह रहे थे टॉपिक तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का एक एग्जांपल आपके सामने है van der Waals force of attraction. इस नाम से आपने अक्सर सुना होगा, इस वजह से मैंने इसको अपनी हेडिंग सुनिएगा यहाँ पे ध्यान से। आपके पास क्या है? मॉलिक्यूल्स, ठीक है। आपके आसपास या आपने बहुत सारे मॉलिक्यूल्स के बारे में पढ़ा होगा। वो मॉलिक्यूल्स कैसे कैसे हो सकते हैं? या तो वो क्या हो सकते हैं, पोलर हो सकते हैं, या तो वो नॉन पोलर। मॉलिक्यूल आपका क्या हो सकता है? या तो पोलर हो सकता है या तो नॉन पोलर हो सकता है। अब देखिएगा, मान लीजिए मैं एक एग्जांपल ले लूं पोलर का। पोलर मॉलिक्यूल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ए और बी के बीच में कुछ इस तरीके से एक बॉन्ड टाइप का बना दिया। मैंने कहा कि ये जो हमारा मॉलिक्यूल है इसको मैं पोलर कहना चाहता हूं। इसके कहने का क्या मतलब हुआ? इसके कहने का मतलब हुआ कि यहां कहीं ना कहीं से पोल्स क्रिएट होंगे, चार्जेस क्रिएट होंगे। वो तो बताओ कैसे होंगे। तब देखो मैं एक कंडीशन लगा रहा हूं कि अगर मैं मान लूं, अगर मैं मान लूं electronegativity of B is greater than A, क्या बोला मैंने? Electronegativity of B is greater than A, तो बताओ क्या होगा? ये जो बीच में आपका एक कोवेलेंट बॉन्ड मान लो ये जो बना था, उनके इलेक्ट्रॉन्स को कौन खींचेगा भैया? बी खींचेगा। क्यों? क्योंकि उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिव पावर ज्यादा है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब क्या है? ऐसा एलिमेंट जो क्या करे, अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन को खींचे, जिस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से खींच रहा है उसी का समझ लो नाम क्या रख दिया गया है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी रख दिया गया। ऐसा करने पर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होंगे बी की तरफ। अगर बी की तरफ इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो उधर डेल नेगेटिव चार्ज होगा, दूसरे वाले पर डेल प्लस चार्ज होगा। सर यहाँ पे डेल नेगेटिव क्यों बोला आपने? सर डेल क्या है? डेल मतलब पार्शियल चार्ज, थोड़ा सा चार्ज। थोड़े से चार्ज को बताने का तरीका क्या लिखा जाता है? माइनस डेल लिखा जाता है। भैया ये नेगेटिव ही क्यों लिखा? क्योंकि यार इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो रहे हैं ना बॉन्ड के, बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन जहां पे जाएंगे और इलेक्ट्रॉन पे कौन सा चार्ज है? नेगेटिव, इस वजह से यहाँ पे इस तरीके से।
तो जब मॉलिक्यूल कुछ इस तरीके से दिखे तो उसको क्या बोलते हो कि भैया ये देखो एक पोलर मॉलिक्यूल। अब एक नॉन पोलर मॉलिक्यूल का आप खुद एग्जांपल ले सकते हो। आप ले लीजिए कि देखो सर हमें पोलैरिटी नहीं लानी है, और अगर पोलैरिटी नहीं लानी है तो वहां पर हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस ही नहीं रखेंगे। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे मान लीजिए कि हमने एक मॉलिक्यूल ले लिया ए ए, यहाँ पे ए कोई एलिमेंट है, उसने अपने साथ ही बॉन्ड बना दिया, तो यहाँ ए और इस वाले ए के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में कोई डिफरेंस नहीं है। अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में कोई डिफरेंस नहीं है, इसका मतलब ये क्या है, नॉन पोलर है, क्योंकि इस पर इस तरीके से पोलैरिटी बनाई ही नहीं जा सकती क्योंकि इलेक्ट्रॉन कहीं शिफ्ट नहीं हो। अब देखो हमारे पास दो तरीके के मॉलिक्यूल थे, पोलर एंड नॉन पोलर। अब इनके बीच में इंटरेक्शन कितने टाइप के होंगे? आप कहोगे सर तीन टाइप के हो सकते हैं। दो लोगों के बीच में इंटरेक्शन कैसे दिखाओगे? देखो पोलर एंड पोलर, पहला क्या होगा, पहला होगा देखिए पोलर एंड पोलर, तो यहां पे लिखा है इंटरेक्शन बिटवीन पोलर मॉलिक्यूल, दो पोलर मॉलिक्यूल्स के बीच में इंटरेक्शन हो सकता है। एग्जाम्पल के तौर पे आप यही ले लो कि एक ए बी है वो दूसरे के साथ क्या कर रहा है, इंटरेक्ट कर रहा है, कुछ इस तरीके से क्या कर रहा है, इंटरेक्ट कर रहा है। करेगा कैसे वो देख लो। ए पर कौन सा चार्ज भैया, डेल प्लस चार्ज, बी पर कौन सा, डेल नेगेटिव। तो ए पर क्या होगा, डेल नेगेटिव, और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे डेल पॉजिटिव, यहाँ पे क्या होगा, डेल नेगेटिव। अब बताओ आप, क्या यहाँ पर इन दोनों के बीच में कोई इंटरेक्शन पॉसिबल है? जवाब आपका हाँ में होगा। देखो ये पॉजिटिव है और ये क्या नेगेटिव है, तो निश्चित रूप से इनके बीच में क्या होगा, इंटरेक्शन होगा। कुछ इस तरीके का आयनिक इंटरेक्शन आपको दिख जाए, तो कोई दिक्कत है क्या? ठीक है, भले ये चार्ज थोड़े मोड़े हैं लेकिन ये इंटरेक्ट तो करेंगे क्योंकि एक प्लस है दूसरा माइनस है। इसी को लिखा जाता है इंटरेक्शन बिटवीन पोलर मॉलिक्यूल। अभी हमने केवल पोलर पे चर्चा करी, अब अगला देख लो भाई, अगला क्या हो सकता है, एक पोलर हो दूसरा नॉन पोलर, एक पोलर हो तो दूसरा नॉन पोलर हो, तो वहां पर लिखा जाएगा इंटरेक्शन बिटवीन, क्या लिखा जाएगा, interaction between polar and non polar molecule. Example के तौर पे सब ऊपर से लिख लो यहाँ पे, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे पोलर बनाओ भैया, पहले पोलर बनाओगे तो क्या बनेगा, ये बनेगा, यहाँ पर डेल नेगेटिव, यहाँ पर डेल पॉजिटिव। बोलो होगा क्या? और जरूर होगा, ये तो पोलर है। अब नॉन पोलर लो तो मान लो ये ले लो, ए और ए ले लो, ए और ए, तो इनके बीच में भी इंटरेक्शन होगा, और वो इंटरेक्शन किस तरीके से होगा थोड़ी देर में अभी आपके सामने आएगा, यही सब कुछ बताना ठीक नहीं है अभी, ठीक है। अगला देख लो, अगला क्या भाई, दो नॉन पोलर मॉलिक्यूल क्या करें, एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करें, ये अगला पार्ट हो सकता है। अब यहां पे आप क्या लिखोगे, नॉन पोलर मतलब ए और ए, ये मान लीजिए हमारे पास है, और दूसरा हमने यहां पर ले लिया मॉलिक्यूल ए, ये दोनों जब एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करेंगे तो वहां पे शब्द क्या लिखा जाएगा, interaction between non polar molecules. क्या इसमें कोई दिक्कत थी? नहीं रही होगी। यहां पे जो ये तीन तरीके के इंटरेक्शन है, इन्हीं इंटरेक्शन को कंसीडर किया जाता है किसमें, van der Waals force of attraction में। क्या आपको इतनी चीजें याद रखने में कभी कोई दिक्कत हो सकती है? मेरा जवाब शायद नहीं होगा। अब आते हैं नेक्स्ट पे।
नेक्स्ट है इंटरेक्शन बिटवीन पोलर मॉलिक्यूल्स। अभी मैंने आपको बताया था दो पोलर मॉलिक्यूल लेकर के, एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे मैंने एक पोलर मॉलिक्यूल लिया। सर ये कैसा पोलर मॉलिक्यूल, ये क्या दिखा दिया आपने? ये देखो भैया, यहाँ पे मैंने क्या बताया हुआ था आपको, ए बी बताया था, ए और बी बताया था, ठीक है। अब यहाँ पे अगर दो न्यूक्लियाई है, मान लो इसके अंदर दो न्यूक्लियाई है, क्योंकि भैया दो क्या है यहाँ पे एलिमेंट है जो कि बॉन्ड बना रहे हैं, तो ए पर कौन सा चार्ज है भैया, डेल प्लस चार्ज। बी पर कौन सा चार्ज है, डेल नेगेटिव चार्ज है। इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी दिखाई है मैंने यहाँ पे, तो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ज्यादा कहाँ पे होगी, बी साइड में होगी, इसलिए मैंने यहाँ पे बी को बड़ा बना दिया है और ए को क्या करा है, छोटा बना दिया। तो आप ये समझ सकते हो इसकी बॉन्डिंग को इस तरीके से अंदर यहाँ पे दिखाया गया है। अच्छा, तो ये हो गया भैया एक क्या पोलर मॉलिक्यूल। हमें दूसरा भी पोलर मॉलिक्यूल लेना, क्योंकि यहाँ पे इंटरेक्शन की किसकी चर्चा करनी है, पोलर की चर्चा करनी है। तो एक पोलर ये हो गया, दूसरा पोलर देखो भैया यही तो है, ए बी जैसा हमने दोबारा ले लिया, ए पर क्या होगा, डेल प्लस चार्ज, इस पर क्या होगा, डेल नेगेटिव चार्ज। भाई समझ में आ रहा है क्या? बोलो, कुछ कठिन तो है ही नहीं इसमें, है ना। मैंने क्या बोला था, ये चीज इससे इंटरेक्ट करती है। अब इसमें इंटरेक्शन देखो कैसे होगा, इसमें देखो इंटरेक्शन कैसे होगा भाई। ये वाला जो डेल नेगेटिव है, ये वाला जो डेल नेगेटिव है वो इस वाले डेल प्लस के साथ इंटरेक्ट करेगा। निश्चित रूप से ये इंटरेक्शन पॉसिबल है। क्यों होगा भैया? क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है, इसमें किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब देखो, क्या मैं ये बोल दूं, ध्यान से सुनना, क्या मैं ये बोल दूं कि ये एक डाइपोल है? क्या मैं ये बोल सकता हूं कि ये एक डाइपोल है? हाँ सर बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे दो पोल्स दिख रहे हैं, और डाई मतलब क्या होता है, दो, डाई मतलब दो, पोल मतलब दिख ही रहा है एक प्लस और एक माइनस, तो दो पोल्स हैं, इस वजह से यहाँ पे डाइपोल शब्द यूज किया जा सकता है। और आपको तो यार मैंने डाइपोल मोमेंट चैनल पे ही पढ़ा रखा है, आप देख भी सकते हो वाली वीडियो। इसको भी क्या मैं डाइपोल बोल सकता हूँ? क्या मैं इसको डाइपोल बोल सकता हूं? तो आपका जवाब शायद हाँ होगा। तो आप क्या बोलोगे कि यार ये जो इंटरेक्शन है ना, इस इंटरेक्शन को एक और नाम दे सकते हैं, और उस इंटरेक्शन का नाम होगा dipole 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 interaction. तो भैया जब दो पोलर मॉलिक्यूल एक दूसरे से इंटरेक्ट करेंगे तो उस अट्रैक्शन फोर्स का नाम होगा डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन। बोलो किसी को कोई समस्या है क्या? जिंदगी में कभी नहीं होगी अगर आप अच्छे से पढ़ोगे। एग्जाम्पल लेते हैं, अब ए बी की जगह पे कुछ एग्जाम्पल ले, मान लो हमने लिया H C L, H C L हुआ, एच पर कौन सा चार्ज होगा भैया, डेल प्लस चार्ज, इस पर कौन सा, डेल नेगेटिव। सर आपने तो ये रट रखा है। अरे नहीं मेरे भाई, नहीं मेरे भाई, ये क्लोरीन क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिव है, वो इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ शिफ्ट करेगा, उस पर कौन सा चार्ज आएगा, डेल नेगेटिव आएगा। दूसरा देखो, दूसरा होगा एच सी एल, दूसरा मॉलिक्यूल ले लेते हैं, उस पर क्या होगा, यहाँ पे डेल प्लस होगा, यहाँ पर डेल नेगेटिव, तो यहाँ पर जो प्लस है वो इसके साथ क्या करेगा, इंटरेक्शन करेगा। क्या करेगा भैया, इनके बीच में इंटरेक्शन, इनके बीच में इंटरेक्शन होगा, और इसी इंटरेक्शन को आप डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन बोल सकते हो। नहीं बोल सकते क्या? ये भी एक डाइपोल, ये भी एक डाइपोल। तो आपको समझ में आ चुका होगा कि दो पोलर मॉलिक्यूल जब इंटरेक्ट करते हैं तो वहां पे नाम आता है डाइपोल डाइपोल।
एक्शन। चलिए जी नेक्स्ट पर आते हैं। नेक्स्ट में चर्चा करनी है interaction between polar and non polar molecule. अब हमारे पास कंडीशन है पोलर एंड नॉन पोलर लेने की, आपके सामने प्रस्तुत करता हूं। देखो ये क्या भैया, ये तो पोलर है सर, यहाँ पे आपने प्लस बना रखा है, यहाँ पे आपने माइनस बना रखा है, निश्चित रूप से ये पोलर है। हाँ भैया पोलर, आपकी बात एकदम सही है। जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पे एच सी एल ले लेता हूँ, यहाँ पर क्या होगा डेल नेगेटिव, यहाँ पे क्या होगा डेल पॉजिटिव, ठीक। अब अगर मैं एच सी एल को इंटरेक्ट करा दूं सिर्फ किसी एक एटम से, यार कोई एक एटम, इकलौता एटम तो नॉन पोलर ही होगा ना, है ना, वहां पर तो उसके इलेक्ट्रॉन कहीं घूमने जा नहीं रहे हैं कि वहां पे डेल प्लस डेल नेगेटिव जैसी कोई चीज बन भी पाए। तो मान लीजिए कि मैंने हीलियम ले लिया, क्या लिया, हीलियम। अब हीलियम क्या होगा, वो तो नॉन पोलर एटम हो गया, ठीक है। अभी मॉलिक्यूल वाले पे भी आ जाऊंगा, फिलहाल एटम वाले पे समझ लो, ठीक है। तो कुछ यहाँ पे इस तरीके की चीज हो जाएगी। बोलो इतनी बात समझ में आई, बोलो इतनी बात समझ में आई क्या? तो इस चीज को ना थोड़ा ऊपर लिख देते क्योंकि यहाँ पे नीचे अभी लिखा जाएगा, यहाँ से थोड़ा सा इस देते हैं। ओके, यहाँ पे मैं ऊपर लिख देता हूँ एच सी एल, ठीक। सी एल पर कौन सा डेल नेगेटिव, यहाँ पर डेल प्लस, और यहाँ पे मैं ना हीलियम ले लेता हूँ। क्या ले रहा हूँ, हीलियम ले रहा हूँ। अब अगला देखो यार, इनके बीच में इंटरेक्शन कैसे होगा? सर ये तो नॉन पोलर है, वो पोलर से तो मिल ही नहीं सकते, कैसे मिलेंगे? अब होगा यहाँ पे कमाल धमाल मालामाल। ये देखो क्या होने वाला है, ये चीज तो मैंने यही बना दी। अब अगली चीज देखो होगा क्या, हीलियम में कितने इलेक्ट्रॉन है भैया, दो इलेक्ट्रॉन। तो दोनों इलेक्ट्रॉन अगर मान लो घूमते घूमते कहाँ आ जाए, यहां आ जाए, मैं क्या कह रहा हूं यहां आ जाए, और आएंगे जब ना तो यहां पर है डेल नेगेटिव, यहां पे क्या है डेल नेगेटिव, अगर नहीं दिख रहा होगा तो लिख देता हूं, यहां पे है डेल नेगेटिव चार्ज। तो ये जो डेल नेगेटिव है वो इन इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, रिपेल करेगा, ढकेल देगा। क्या करेगा भैया, ढकेल देगा। किसको, इन इलेक्ट्रॉन्स को जो हीलियम के अंदर है। अगर ढकेलेगा तो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी किधर शिफ्ट होगी, इधर से दूर शिफ्ट होगी, दूर शिफ्ट होगी, इसमें कोई समस्या नहीं है। हाँ सर दूर शिफ्ट होगी। अगर दूर शिफ्ट होगी, अगर दूर शिफ्ट होगी तो यहां पर बताओ कौन सा चार्ज आएगा, यहां पर कौन सा चार्ज आएगा? आप बोलोगे सर डेल प्लस चार्ज आएगा। अच्छा डेल प्लस क्यों आया? अरे यार तुम कह रहे हो यहां से इलेक्ट्रॉन दूर जा रहा है, उसी एटम के अंदर ही इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी दूर जाएगी, तो जिधर जाएगी उधर के लिए क्या लिखा जाएगा, उधर के लिए लिखा जाएगा डेल नेगेटिव। क्या लिखा जाएगा भैया, उधर के लिए लिखा जाएगा डेल, लेकिन जिससे दूर जाएगा उधर लिखा जाएगा भैया डेल। अब देखो ये जो हीलियम था जो देखने में अभी क्या लगा हमें, नॉन पोलर, लेकिन जब वो इसके इंटरेक्शन में आता है तो इंटरेक्शन में आने के जस्ट बाद ही उसकी शकल सूरत इसके जैसी हो जाती है। इसका मतलब कि क्या मैं ये बोल सकता हूं इस हीलियम ने, इस हीलियम ने इस एच सी एल का करेक्टर एडॉप्ट कर लिया। क्या मैं बोल सकता हूं कि इसने क्या किया, इसका करेक्टर एडॉप्ट कर लिया। तो इसी को बोला जाता है, एक शब्द है इंड्यूस्ड डाइपोल। क्या बोला जाता है, इंड्यूस्ड। हमने क्या किया देखिएगा, हमने डाइपोल्स बनाने की कोशिश की, किसमें, हीलियम जो कि नॉन पोलर हुआ करता था, अब जब वो HCl के टच में आता है तो वो क्या हो जाता है, इंड्यूस्ड डाइपोल हो जाता है, उसके अंदर डाइपोल मोमेंट आ जाता है, कुछ इस तरीके से del plus and del negative जैसा साइन बन जाता है। और जैसे ही ये बनेगा, जैसे ये बनेगा, ये वाला डेल नेगेटिव इसका भैया HCl का, ये Cl negative वाला, वो किससे इंटरेक्ट हो जाएगा, हीलियम के डेल प्लस के साथ इंटरेक्ट हो जाएगा। और जो इंटरेक्शन होगा उस इंटरेक्शन को बोलो क्या बोला जाएगा, आप कहोगे उसको बोला जाएगा डाइपोल एंड इंड्यूस्ड डाइपोल। अरे भाई, अरे भाई ये है क्या, ये डाइपोल है, ये तो भैया डाइपोल है, इसको अभी मैंने क्या घोषित किया, ये इंड्यूस्ड डाइपोल है। क्या है ये, ये इंड्यूस्ड डाइपोल है, इसके अंदर कोई पोलैरिटी नहीं थी, लेकिन जब वो इसके टच में आया तभी इसके अंदर ये करेक्टर आया, इंड्यूस हुआ। इसी वजह से बोला जाएगा कि यहां पर जो ये इंटरेक्शन तुम देख रहे हो, ये इंटरेक्शन मेरे भाई dipole and induced dipole interaction या अट्रैक्शन का। I hope आपको समझ में आया, कुछ कठिन तो नहीं था। अब अगर मान लो मॉलिक्यूल पे चर्चा करें, मन मान नहीं रहा है, सर आपने एटम बता दिया, बोला आपने मॉलिक्यूल, आपने यहाँ पे समझा, अच्छा ले लो भाई, ये हमारे पास एक HCl molecule, वो Cl2 के साथ इंटरेक्ट करता है, के साथ Cl2 gas के साथ। देखो भाई हमने क्या लिया, Cl और Cl ले लिया। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, डेल प्लस चार्ज, यहाँ पे क्या होगा, डेल नेगेटिव चार्ज। अब अगर यहाँ डेल नेगेटिव होगा, अब एक बात बताओ, अगर यहाँ पे डेल नेगेटिव होगा और इस Cl और इस वाले Cl के बीच में कोई अभी क्या पोलरिटी है, नहीं है, ये तो नॉन पोलर, ये तो नॉन पोलर, ये क्या भैया पोलर। लेकिन होगा क्या, इस डेल नेगेटिव की वजह से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो क्लोरीन के ऊपर होंगी वो भाग जाएंगी किधर, दूसरे वाले क्लोरीन की तरफ। क्या बोल रहे हो सर, दोबारा बताओ, दोबारा बताओ। वो देखो भाई यहां क्या था, डेल नेगेटिव चार्ज, इस नेगेटिव चार्ज की वजह से क्लोरीन के ऊपर जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी थी वो मूव करके दूसरी तरफ जाएगी। अगर दूसरी तरफ जाएगी तो यहां पर क्या इलेक्ट्रॉन हटेगा, इस वाले क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन हटेगा तो उस पर डेल प्लस चार्ज आएगा और दूसरे पर डेल नेगेटिव चार्ज। पहले क्लोरीन कैसा था, नॉन पोलर, अब कैसा दिख रहा है, पोलर दिख रहा है। लेकिन इसको क्या बोला जाएगा कि ये है क्या, ये इंड्यूस्ड डाइपोल है और ये भैया पहले से ही डाइपोल है, ये पहले से ही डाइपोल था और इस डाइपोल की वजह से ये डाइपोल बना, इस वजह से इसको बोला जाएगा कि ये इंड्यूस्ड डाइपोल। इंटरेक्शन का नाम दो, dipole and induced dipole. इसके बीच में जो होगा उसको क्या बोला जाएगा, यहां पे बोला जाएगा dipole and induced dipole attraction. I hope समझ में आया होगा। आनंद, अगले पर आ जाते हैं, इंटरेक्शन बिटवीन नॉन पोलर।
या नॉन पोलर एटम्स ले लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे ये मान लीजिए हमने लिया यहाँ पे हीलियम, क्या लिया? हीलियम। एक हीलियम के सामने एक दूसरा हीलियम लेकर के आ गए, एक हीलियम के सामने दूसरा हीलियम। अब कहोगे यार सर ये तो नॉन पोलर, ये भी नॉन पोलर, ना तो इसमें प्लस माइनस ना तो उसमें प्लस माइनस। अब देखो एक खेल होगा, क्या होगा? एक खेल होगा। इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं भैया? घूमते हैं। इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं? घूमते हैं। मान लो कि आपके दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, ये आपका न्यूक्लियाई है, ये न्यूक्लियाई है, और आपके दोनों इलेक्ट्रॉन घूमते हुए कहाँ पहुंच गए? कहीं यहाँ पे पहुंच गए। आप ये मान लो, मैं कह रहा हूं मान लो, अभी मान लो मेरी बात कि हाँ भैया ऐसा कुछ हो सकता है, इसकी संभावना है। जब इलेक्ट्रॉन यहां से हट करके कहाँ आ गए? इस साइड आ गए, तो क्या होगा? इस वाले साइड पे कौन सा चार्ज आएगा? थोड़ी देर के लिए, बहुत ही थोड़ी देर के लिए यहाँ पे क्या आएगा? डेल नेगेटिव आएगा। तो क्योंकि इलेक्ट्रॉन यहां से घूम के इधर गए तो इस साइड क्या बनेगा? डेल प्लस चार्ज बनेगा। अरे भाई नहीं समझ में आया। ये था हमारा हीलियम, हीलियम के अंदर इलेक्ट्रॉन घूम रहे थे। अब मैं कह रहा हूं इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी क्या हो गई? मान लो कि इधर साइड शिफ्ट हो गई, तो जिधर साइड शिफ्ट होगी तो उस समय क्या होगा? इस साइड पे डेल नेगेटिव होगा, तो जिधर से इलेक्ट्रॉन इधर आया है उधर क्या होगा? डेल प्लस होगा। तो इसको क्या बोला जाता है कि हीलियम जो कि नॉन पोलर था, हीलियम जो कि नॉन पोलर था, उसके अंदर ना थोड़ी देर के लिए पोलैरिटी आ गई और वो इंस्टेंट आती है, इस वजह से इसके लिए लिखा जाता है इंस्टेंटेनियस डाइपोल। क्या लिखा जाता है? इंस्टेंटेनियस, इंस्टेंटेनियस, इंस्टेंटेनियस डाइपोल। क्या लिखा जाता है? Instantaneous dipole. वो ऐसे नॉन पोलर बैठा बैठा था, उसका मूड खराब हुआ, इलेक्ट्रॉन शिफ्ट किया इधर, इधर शिफ्ट किया, उसने सोचा लाओ थोड़ी क्रांति करते हैं दूसरों के साथ, थोड़ी छेड़खानी तो करें। इधर भैया हुआ तो उधर आया डेल नेगेटिव, दूसरी साइड आ गया डेल प्लस, और जैसे डेल प्लस आया इसको देख करके ये भाई साहब बहक गए। कौन? ये वाले भाई साहब बहक गए। और जब ये बहकेंगे, कैसे बहकेंगे उसका तरीका देखो। अगर इधर डेल प्लस है तो ये क्या करेगा? हीलियम इलेक्ट्रॉन्स को इधर भेजेगा, किधर? इस साइड भेजेगा, ताकि उसके इस डेल प्लस के साथ इसका इलेक्ट्रॉन इंटरैक्ट कर सके। इसका मतलब वो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को इधर मूव करने की कोशिश करेगा। इसमें कोई दिक्कत? अब देखो अगर वो मूव करेगा तो इस साइड बताओ क्या बनना चाहिए? डेल नेगेटिव, तो इधर क्या होगा भैया? इधर होगा डेल प्लस। क्या होगा? Del plus. अब इसको आगे और अच्छे तरीके से देखिए, आगे आप इसको और अच्छे तरीके से यहाँ पे ये देखिए, ये मैंने क्या बोला कि यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा सा डायरेक्शन उल्टा हो गया। और डायरेक्शन तो हम बदल ही सकते हैं यार, इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट तो बदल ही सकते हैं, है ना। अरे ये मैं सोचने लग जाऊँ सर पहले ऐसे पढ़ाया आप वैसे, कोई बात नहीं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, जैसे मैं ये मान रहा हूँ कि इलेक्ट्रॉन इधर आया, वैसे मैं मान लूंगा इलेक्ट्रॉन इधर गया। अगर इलेक्ट्रॉन इधर गया तो ये डेल नेगेटिव, यहां से दूर गया तो डेल प्लस चार्ज आएगा, ठीक है। अब इसी वजह से देखो यहाँ पे क्या बनाया गया, डेल नेगेटिव बनाया गया, और इस साइड यहाँ पे डेल प्लस बनाया गया। ये अभी भी हीलियम ही है भाई, लेकिन उसका मूड खराब हुआ और उसने ये बनाया, और उसका मूड खराब कैसे हुआ? इंस्टेंटेनियसली।
तुरंत उसका मूड खराब हुआ। तो इसको क्या बोलते हैं, इंस्टेंट डाइपोल मोमेंट का क्रिएट होना बोलते हैं, या इंस्टेंट डाइपोल बनना बोला जाता है। क्या आपको इतनी बात समझ में आ गई? आ गई होगी। अब देखो इसकी डेल नेगेटिव की वजह से, अब अगर इधर नेगेटिव है तो यहाँ की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को ढकेल के पीछे करेगा, अगर ढकेल के पीछे करेगा तो इस पर कौन सा चार्ज, डेल प्लस, तो यहाँ पे क्या आएगा, डेल नेगेटिव। यही देख लीजिए, ये चीज इंटरेक्ट होने वाली है एक ऐसी चीज से जहां पे इस वाले हीलियम में क्या दिखेगा, इधर डेल प्लस है और उधर डेल नेगेटिव। क्या आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब बताओ क्या बोला जाए, अब बताओ यहाँ पे क्या बोला जाए, आप क्या बोलने वाले हो इस इंटरेक्शन का नाम आप खुद कमेंट करेंगे। नहीं जी बता देता हूं क्या बोला जाएगा, इंस्टेंटेनियस इंड्यूस्ड डाइपोल। क्या बोला गया, इंस्टेंटेनियस इंड्यूस्ड डाइपोल। इस वाले के लिए अभी शब्द यूज हो रहा है इंस्टेंटेनियस इंड्यूस्ड डाइपोल। अरे तुरंत ही एक झटके में यहां पे क्या आया है, डाइपोल आया, तो इसके लिए शब्द क्या है, इंस्टेंटेनियस इंड्यूस्ड डाइपोल। क्या ये पहले से पोलर था? नहीं था, इंड्यूस हुआ है, इस वजह से नाम लिखा जाता है इंस्टेंटेनियस इंड्यूस्ड डाइपोल। अच्छा, उसके बाद यहां तक की तो बात समझ आ गई कि उसने झटके से अपने आप को ये बनाने की कोशिश की, लेकिन इसको देख करके ये बहक गया। क्या क्या क्या, इसको देख करके ये बहक गया। अगर ये बहका तो इसके लिए क्या लिखा जाएगा, इसके अंदर इंडक्शन हुआ, इसके लिए लिखा जाएगा ये इंड्यूस्ड डाइपोल है। इसको मत कहना कि तुम इंस्टेंटेनियस इंड्यूस्ड है, नहीं, अरे ये भाई साहब तो इसको देख करके बदलते हैं। जब कोई किसी को देख के बदलता है तो वहां पे शब्द लिखा जाता है इंड्यूस्ड। इन्होंने क्या किया, इन्होंने तो अपनी शकल बिगाड़ दी। बिगाड़ी कैसे, विद इन सेकंड बिगाड़ी, ठीक है, अपने अंदर ही क्या कर दिया, डेवलप कर दिया डाइपोल। इस वजह शब्द लिखा जाएगा इसके लिए इंस्टेंटेनियस इंड्यूस्ड डाइपोल और इसके लिए इंड्यूस्ड डाइपोल। क्या कोई समस्या है किसी को? नहीं होगी। जैसे आपने यहाँ पे ये समझा है उसी तरीके से आपके सामने मैं ये ला देता हूं कि देखो भैया हमारे पास क्या है, सी एल टू गैस है, एक सी एल यहाँ पे इस तरीके से लिख दो, एक इस तरीके। अब बताओ यहाँ पे इंटरेक्शन कैसे होगा, तो यार देखो ये भी नॉन पोलर, ये भी नॉन पोलर, तो नॉन पोलर नॉन पोलर में क्या होता है, instantaneous induced dipole and induced dipole. क्या रटना पड़ेगा? नहीं यार, लॉजिक लगाओ ना। ये नॉन पोलर है, ये अपनी शकल सूरत थोड़ी सी बदलेंगे, मैं कह रहा हूं झटके से वो बदल देते हैं, ये मानो पहले। यहाँ पे क्या होगा, मान लो डेल नेगेटिव है, यहाँ पे क्या होगा, डेल प्लस हो जाएगा। ये अपनी शकल सूरत ऐसा बना लेंगे, इलेक्ट्रॉन को वो शिफ्ट करेंगे इधर, तो अपने को इधर बनाएंगे डेल प्लस, इधर बनाएंगे डेल। ये इनका मन हुआ, उन्होंने एक क्रांति छेड़ दी, ठीक। अब इनकी वजह से इनके अंदर क्या आएगा, के अंदर भी आएगा, ये मैं भी थोड़ा सा इंटरेक्ट होता हूं, ठीक है। इंटरेक्ट होने के लिए वो इस वाले क्लोरीन को क्या लगाएंगे भैया, ये इधर डेल नेगेटिव, मतलब वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर शिफ्ट होगा। क्यों होगा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर क्यों शिफ्ट होगा, क्योंकि उसको भैया इधर डेल प्लस दिख रहा, ठीक है, तो वो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, अपनी तरफ खींचेगा। इस तरीके से यहाँ पे एक इंटरेक्शन होता है, जिस इंटरेक्शन को बोला जाता है instantaneous induced dipole and induced dipole. ये वाला जो है इंड्यूस्ड डाइपोल है और ये वाला instantaneous induced dipole, instantaneous induced dipole.
ये वाला होगा, और ये वाला जो होगा वो इंड्यूस्ड डाइपोल होगा। इतनी समझने में कोई समस्या नहीं हुई होगी। अब आते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट भैया van der Waals force of attraction जो पढ़ाया उसको रिवाइज कर देता हूं। इसके अंदर हमने तीन इंटरेक्शन पढ़े। पहला होता है डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन, दूसरा होता है भैया डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल अट्रैक्शन, तीसरा हमने पढ़ा instantaneous induced dipole and induced dipole interaction. इसी को एक नया नाम दिया जाता है जिसको बोला जाता है डिस्पर्सन फोर्स। तो क्या बोलते हैं? डिस्पर्सन फोर्स, या इसी को बोला जाता है लंदन फोर्स। क्या बोला जाता है भैया? लंदन फोर्स। इसके देखो तीन नाम दिए गए और सबसे घटिया यही होगा। घटिया इन द सेंस इसके बीच में ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं है। दो नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से सबसे कम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन में होते हैं। क्यों? क्योंकि एक जब तक अपनी शकल नहीं बदलेगा तब तक दूसरे के साथ इंटरैक्ट नहीं होगा। इस वजह से यहाँ पे क्या बोला जा रहा है देख लो भैया, याद करो इस चीज को, जो सबसे कमजोर है उसी के तीन नाम दिए हैं, London force, dispersion force, instantaneous induced dipole and induced dipole. Example की बात कर लेते हैं, तुरंत रिवाइज हो जाएगा। डाइपोल एंड डाइपोल है तो HCl एक HCl के साथ इंटरेक्ट कर रहा है। डाइपोल को देख करके इंड्यूस हुआ है कोई, तो भैया डाइपोल पहले लिख दो। ये डाइपोल इंड्यूस डाइपोल का मतलब क्या हुआ कि पहले वो नॉन पोलर रहा होगा, उसने इसकी शक्ल देख करके अपना सूरत बदला होगा। इसका मतलब देखो भैया यहाँ पे होगा क्लोरीन एंड क्लोरीन, है ना, ये होगा यहाँ का एग्जाम्पल। यहाँ पे क्या बोलोगे यार, यहाँ पे लिखा इंस्टेंटेनियस इंड्यूस्ड, यार इंड्यूस्ड डाइपोल इंड्यूस्ड जहां लिखा हो नॉन पोलर लिख दो, नॉन पोलर लिख दो, आंख मूंद के ये लिख सकते हो। अब देखो यहाँ पे एग्जाम्पल से आपको चीजें याद भी रहती हैं। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट क्या, ऑर्डर ऑफ intermolecular forces. अब तक मैंने जो आपको पढ़ाया है ये तीनों, ये तीनों कैटेगरी में आते हैं किसके, van der Waals force of attraction की। वो क्या है, एक intermolecular force of attraction है। इस कैटेगरी को हम अलग रखते हैं, लेकिन यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो आपके सामने अब मैं टोटल intermolecular forces ला रहा हूं। जितने भी मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट कर सकते हैं जिस भी तरीके से, वो सारे तरीके आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं, जिसमें से पहला है आयन आयन इंटरैक्शन, जो कि बहुत ही शानदार होगा। कैसे पता करेंगे, देखो आयन आयन है, जैसे मान लीजिए कि एक हमारे सामने Na plus है, दूसरा हमारे सामने डीएल, यहाँ पे Cl negative है, तो Na plus and Cl negative वो एक दूसरे से इंटरेक्ट करेंगे, क्योंकि यहाँ पर देखो कंप्लीट प्लस चार्ज है, डल नहीं, पार्शियल नहीं, कंप्लीट प्लस चार्ज है और कंप्लीट नेगेटिव चार्ज एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करेंगे। इस इंटरेक्शन का नाम होगा आयन आयन। ये भी ion, Na plus ion and Cl negative ion एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करेंगे। इसी को आयनिक बॉन्ड कहते हैं, जो कि बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग होता है। क्या होता है? बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग होता है। नेक्स्ट पे आते हैं। Next one is ion and dipole attraction. क्या? आयन एंड डाइपोल, यहां पे मैं लिख देता हूं, यहां पे क्या होगा, आयनिक बॉन्ड। यहां पे भैया आयनिक बॉन्ड है।
लिखने से मना कर रहा है, कोई बात नहीं भाई, मत समझ लेना। यहाँ पे क्या हुआ, आयनिक बॉन्ड। अच्छा, यहाँ पे देखिएगा आयन डाइपोल अट्रैक्शन। अच्छा जी, आयन ले लेते हैं, मान लीजिए यही आयन ले लेता हूँ Na plus, है ना, और एक डाइपोल ले लेता हूँ। डाइपोल कौन सा लेता हूँ, डाइपोल मान लीजिए कि मैंने वाटर ले लिया, क्या लिया, वाटर। वाटर भी एक डाइपोल है, ये देखो, ये होगा क्या भाई, ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, वो अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन को खींच कर लाएगा, तो इधर कौन सा चार्ज, डेल नेगेटिव, इस पर कौन सा डेल प्लस, इस पर कौन सा चार्ज डेल। बोलो इतनी बात ठीक है? अरे भाई hydrogen less electronegative, oxygen more electronegative, वो इलेक्ट्रॉन को खींचेगा खुद पर, खोपड़ी पे नेगेटिव रख लेगा। अब देखो ये देखो क्या है, प्लस है, लेकिन ये वाला जो नेगेटिव है ऑक्सीजन की खोपड़ी पे, यहाँ पर ऑक्सीजन पर ये जो नेगेटिव चार्ज देख रहे हो ना यार, ये पार्शियल, ये क्या है, ये पार्शियल चार्ज है, ये इसकी तरह Cl negative का कंप्लीट चार्ज नहीं है, वो कंप्लीट एनायन नहीं बना पा रहा, थोड़ा सा चार्ज रख रहा है। अगर चार्ज थोड़ा कर दोगे तो कम कम इंटरेक्शन होगा यार, भाई ज्यादा चार्ज होगा उससे उतना ज्यादा क्या होगा, अट्रैक्शन फोर्स बनेगा। इसका मतलब यहाँ पे जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होने वाला है वो थोड़ा वीक होगा, किसके रिस्पेक्ट में, ऊपर वाले के रिस्पेक्ट में, आयनिक बॉन्ड के रिस्पेक्ट। अच्छा कुछ नजर आ रहा है, ये एक आयन है और ये क्या वाटर है, इसको हम कहाँ पढ़ते हैं पता है, इसको पढ़ते हैं हम हाइड्रेशन के वक्त। ये क्या बोल रहा हूँ, अरे हाइड्रेशन के वक्त ऐसे समझ लो, नॉर्मल समझाता हूँ। हाइड्रेशन मतलब कुछ और नहीं, मान लो पानी लिया, पानी में हमने NaCl डाल दिया, क्या बोल रहा हूँ, पानी लिया, पानी में NaCl डाल दिया, तो आखिरकार वो Na plus dissolve कैसे हो जाता है, आखिरकार वो Cl negative dissolve कैसे हो जाता है, जो हमारा NaCl होता है हम क्या कहते हैं, डिसॉल्व हो गया। डिसॉल्व कैसे होता है, इसी तरीके से होता है कि एक Na plus के किनारे किनारे बहुत सारे वाटर मॉलिक्यूल्स आ जाते हैं, और वो वाटर मॉलिक्यूल्स क्यों आते हैं, due to ion dipole attraction, क्योंकि इधर आयन है और इधर डाइपोल क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को खींच। ये तो डाइपोल है ना मेरे भाई, अरे यार एग्जाम्पल मतलब रटने लग जाना, नहीं तो पागल हो जाओगे, कोई रटता नहीं है इन चीजों को, बहुत छोटी सी बात होती है ये सब। अब आइए नेक्स्ट पे, नेक्स्ट आपके सामने है डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन। अभी पढ़ाया, अभी पढ़ाया, ज्यादा पढ़ाने की इसको जरूरत नहीं लग रही, लेकिन एग्जाम्पल लिख देता हूं। एक HCl molecule दूसरे HCl molecule के साथ इंटरेक्शन, यहाँ पे होगा डेल नेगेटिव, यहाँ पे होगा डेल पॉजिटिव, ये इंटरेक्ट करेंगे, यहाँ पे आएगा डेल नेगेटिव और यहाँ पे आएगा डेल। बोलो इतनी बात ठीक है, बोलो इतनी बात ठीक है। यहाँ का डेल नेगेटिव इस डेल प्लस के साथ, देख रहे हो, देख रहे हो गिरावट देख रहे हो तुम माहौल में, ये क्या है, ये Na plus है, कंप्लीट चार्ज है, कंप्लीट चार्ज है। दो कंप्लीट चार्ज रखने वाले एक दूसरे से क्या करते हैं, अच्छी मोहब्बत करेंगे, लेकिन एक पर प्लस है एक पर डेल है, यहाँ थोड़ा कम हो गया। यहाँ देखो, यहाँ तो दोनों डेल है भाई, यहाँ पार्शियल चार्ज है। अरे भाई पार्शियल चार्ज है यार, मन नहीं कर रहा है इनको बनाने का। यहाँ पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ही वीक है, डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन के केस में क्या बोलोगे, वीक है। तो आप समझ पा रहे हो क्या, एक चीज मैंने यहीं पे पढ़ा दिया, ऑर्डर ऑफ क्या पढ़ा दिया, ऑर्डर ऑफ intermolecular forces को मैंने यहीं निपटा दिया। देखो ये ये और ये, इनमें ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन किसका है? ऑब्वियसली इसका यार, क्योंकि इनके में खुला खुला चार्ज है, कंप्लीट चार्ज है, इंटरेक्ट करेंगे उनको आनंद आएगा। लेकिन यहाँ पे देखो भाई, यहाँ पे ये डाइपोल और ये चार्ज, और यहाँ पे दोनों के दोनों ये क्या पार्शियल चार्जेस हैं। ओके जी, समझ में आ चुका होगा। नेक्स्ट देख लीजिए, नेक्स्ट आपके सामने आएगा ion induced dipole attraction. Ion induced dipole शब्द पकड़ो, पहले लिखा इन्होंने आयन, चलो एक आयन बनाते हैं, एक आयन मान लो हमने Na plus ले लिया। अब अगला लिखा इन्होंने इंड्यूस्ड डाइपोल। इंड्यूस्ड डाइपोल कब लगाते हैं? जब किसी मॉलिक्यूल के अंदर अपनी पोलैरिटी ना हो, वो दूसरे के भरोसे जिंदा हो, तब उसको बोलते हैं इंड्यूस्ड डाइपोल। इतनी बात ठीक है क्या? तो यहां पे लगाओगे क्लोरीन एंड क्लोरीन, है ना भाई, ये क्या है? नॉन पोलर। अरे यार यहां पे लिखा है इंड्यूस्ड डाइपोल मतलब नॉन पोलर उठाना है, डाइपोल लिखता तब ना पोलर लिखते, लेकिन इंड्यूस लिख दिया तो हमने ये लिख दिया। अब यहाँ पे क्या होगा? Del plus. अब इस डेल प्लस को देख करके, इस डेल प्लस को देख करके इनका मन ललचाएगा और वो इलेक्ट्रॉन को इधर शिफ्ट करके इधर डेल नेगेटिव बनाएंगे, उधर डेल पॉजिटिव। तो यहाँ पे जो डेल नेगेटिव है वो इस क्या करेगा, Na plus के साथ इंटरेक्ट करेगा। तो ये मेरे भैया आयन और ये हमारे क्या इंड्यूस्ड डाइपोल। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो क्लोरीन क्लोरीन था उसके अंदर कोई पोलैरिटी नहीं थी, उन्होंने इनको देखा, उनको देख करके ये बदल गए। तो यही है दुनिया भैया, दूसरे को देख के लोग अक्सर बदल जाते हैं। यहाँ पे आते हैं, ये हमारे सामने है डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल का मतलब पहले क्या लेना है हमें, पहले लेना डाइपोल। लो भैया एग्जाम्पल के तौर पे आप ले लो, ये एस सी ले लिया। एस सी एल में क्या बोला मैंने कि ये डाइपोल है। डाइपोल मतलब क्या हुआ, यहाँ पे डेल नेगेटिव लगाओ, यहाँ पे डेल प्लस लगाओ। किसी को कोई दिक्कत बोलो भैया, किसी को किसी को दिक्कत आ रही है क्या? नहीं आएगी। अब अगला देखो, यहाँ पे लिखा है इंड्यूस्ड डाइपोल का मतलब क्या है, यहाँ पे फिर से क्या लेना है, non polar, chlorine and chlorine ले लिया। ये लेने से क्या हुआ, ये लेने से क्या हुआ, यहाँ पे था डेल नेगेटिव, यार यहाँ पे नेगेटिव चार्ज, क्लोरीन क्या इधर की तरफ इलेक्ट्रॉन शिफ्ट करना चाहेगा? नहीं चाहेगा। वो क्या करेगा, यहाँ पे देखेगा यार नेगेटिव चार्ज है, एक्शन बन नहीं पाएगा, दूर चला जाता हूं, दूर चला जाता हूं, इलेक्ट्रॉन को शिफ्ट करेगा इस साइड, रिपल्सन की वजह से यार, ऑब्वियसली रिपल्सन की वजह से क्या होगा, ये दूर कर देगा, इधर कौन आ जाएगा, डेल प्लस। तो ये डेल प्लस और ये डेल नेगेटिव क्या करेंगे, एक दूसरे से इंटरेक्ट करेंगे और इस इंटरेक्शन का नाम घोषित किया जाएगा डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल अट्रैक्शन। अगर तुम इनके एग्जाम्पल रटते हो, विश्वास मानो तुम भैया बंद बुद्धि या मंद बुद्धि की तरफ अपने आप को ले जा रहे हो। मत ले जाओ यार, रटो मत, लॉजिकल है, सोचोगे सब समझ आएगा, अदरवाइज इसमें ये रट्टा मारो, ये रट्टा मारो, यही हो जाता है फिर। आ जाओ नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपके सामने और लास्ट प्रस्तुत है instantaneous induced dipole and induced dipole. पहले लिखा इन्होंने इंस्टेंटेनियस इंड्यूस, कुल मिला के क्या बनाना है, नॉन पोलर बनाओ भैया, क्लोरीन एंड क्लोरीन।
ठीक, अभी ये था, फिर अगला क्या है, ये भी इंड्यूस्ड डाइपोल। अच्छा, इसका मतलब इसको देख करके कोई बदलेगा, तो पहले तो इसकी शकल तो बदलो, इसके अंदर तो इंस्टेंटेनियसली चार्जेस तो लाओ मेरे भाई। ला देता हूं, ला देता हूं, आपका आदेश है, जरूर लाएंगे। इधर देखिए, मान लीजिए कि इन्होंने इलेक्ट्रॉन को इधर शिफ्ट किया तो यहाँ आएगा डेल प्लस और इधर आएगा डेल नेगेटिव। इन्होंने जैसे अपनी ये शक्ल बनाई, तुरंत ही एक दूसरा, तुरंत दूसरा जो क्लोरीन मॉलिक्यूल था उधर का, उधर वाला जो होगा दूसरा मतलब क्लोरीन होगा, वो इसकी शक्ल को देख के अपनी शक्ल बनाएगा। कैसा बनाएगा, कुछ इस तरह, कैसा बनाएगा भैया, कुछ इस तरीके से। बोलो ठीक है, बोलो भैया ठीक है, इतनी बात समझ में आ रही है। यहाँ पे देखो ये और ये क्या करेंगे, इंटरेक्ट करेंगे, और इस इंटरेक्शन को नाम दिया गया है instantaneous induced dipole and induced dipole. उसको पढ़ा के मुझे मजा आ रहा है क्योंकि मुझे लग रहा है आप रट नहीं रहे हैं। अच्छा एक बात बताओ, वैसे बताने कोई खास जरूरत नहीं है, मुझे लगता है आप समझ चुके होंगे कि ऑर्डर क्या आएगा। ऑर्डर भैया ये ऑर्डर क्या आएगा, ये आएगा। घर बैठिए, इत्मीनान से सोचिए कि आखिरकार ये ऑर्डर क्यों है। मैंने एक्सप्लेनेशन जो यहाँ तक का दिया था वही दोनों पे लगा लेना। अच्छा, अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है एनर्जी एंड डिस्टेंस रिलेशनशिप। इस पर क्वेश्चन आ चुका है और भविष्य में आता रहेगा। आप, मुझे पता है, इससे पीड़ित होंगे, पीड़ित होंगे, आपको याद नहीं हो रहा होगा कि आखिरकार सर ये एनर्जी और आर के बीच का रिलेशन क्या मारना है क्या। अभी क्लास में याद करा, क्लास में याद कराता हूं, साथ बने रहिए। ये एनर्जी और डिस्टेंस रिलेशनशिप कहाँ सुनते हो, जब आपको पढ़ाया जाता है वीबीटी। वीबीटी पढ़ते वक्त आप थोड़ा सा पोटेंशियल और आर के बीच का एक क्या देखते हो, ग्राफ देखते हो, वहां से थोड़ी आपकी बुद्धि खुलती है, ठीक है। या इसको छोड़ देते हैं, नॉर्मली इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ते वक्त हम क्या देखते हैं कि जो एनर्जी होती है वो directly proportional to one by R होती है। क्या बोल दिया सर, समझ नहीं आया, क्या बोल दिया, नहीं समझ में आया। ये देखो, ये एक चार्ज है, ये एक दूसरा चार्ज, दो चार्ज मैंने मान लिया, ठीक है। एक पर डेल प्लस ले लेता हूँ, नहीं क्यू ले लेता हूँ, एक पर क्यू लिखता हूँ, दूसरे पर माइनस क्यू लिखता हूँ। क्या लिखता हूँ भैया, माइनस क्यू। तो यहाँ पे इनके बीच में मान लो कि दूरी, मान लो मैं कह रहा हूं, मान लो ये दूरी यहाँ पे आर है। अगर दो चार्जेस के बीच की दूरी आर है और दोनों की क्वांटिटी क्यू और क्यू है, तो वहां पे एनर्जी लिखा जाता है, वहां के लिए एनर्जी लिखा जाता है एनर्जी इक्वल टू चार्ज का multiplication divide by R into one by four pi epsilon naught. हमें फिलहाल एक्चुअली क्वांटिटी से मतलब नहीं है, हमें क्वांटिटी से फिलहाल मतलब, हम किस पे फोकस करेंगे, प्रोपोर्शनल, ठीक है। One by four pi epsilon naught वाली कहानी हटाते हैं, ओके। यहाँ पे आप क्या लिखोगे, E is directly proportional to one by R. क्यों? क्योंकि हमें रिलेशन किसके बीच में निकालना है, एनर्जी और डिस्टेंस के बीच में। तो इनके बीच में डिस्टेंस था आर, तो यहाँ पर एनर्जी और आर के बीच में रिलेशन है E is directly proportional to one by R.
लेकिन ये कब है मेरे भाई? ये तो तब है जब ये चार्ज है और वो भी चार्ज है, दोनों के दोनों जब कंप्लीट चार्जेज होंगे तभी जाकर के ये चीज मिलेगी। अगर कंप्लीट चार्जेस नहीं है तब तो बवंडर है। देखो किस तरीके से आयन आयन इंटरेक्शन के अंदर दोनों क्या है, ये भी आयन है, ये भी आयन है, तो निश्चित रूप से यही रिलेशन आएगा, निश्चित रूप से यही रिलेशन आएगा। बोलो ठीक है, अरे बोलो ठीक है क्या भाई? आप कहोगे E is directly proportional to one by R, इसमें कोई संदेह नहीं है, इसमें कोई संदेह नहीं है। अब आपके सामने लाता हूं next, next one is ion dipole attraction. अब भैया आयन को किसके साथ इंटरेक्ट होना है? डाइपोल के साथ इंटरेक्ट होना है। और अब कैसे याद करूं, ये तो बड़ा सरदर्द बना दिया आपने। हुआ क्या, देखो एक चार्ज तो है, एक चार्ज है और दूसरा क्या है, डाइपोल है। एक चार्ज है और दूसरा डाइपोल है। कैसे बनाएंगे वो आप देखेंगे, कैसे बनाएंगे भैया वो देखेंगे। अब हमें क्या करना है, एक डाइपोल बनाना। ये देखो मैंने डाइपोल लगा, अगर ये प्लस है तो इधर लिख दो माइनस, और इधर क्या लिख दोगे भैया दूसरे वाले साइड पे, यहाँ लिखो डेल नेगेटिव, यहाँ पे लिखोगे, तो ये डाइपोल और ये इंटरेक्ट करेगा। अब कैसे करें, हो गई ना दिक्कत, कैसे करोगे बताता हूं। लिखो, जहां तुम लिखते थे चार्ज, जहां तुम लिखते थे चार्ज, यहां पे रिलेशन में आओ, रिलेशन में आओ, यहां पे क्या लिखोगे, is directly proportional to, E is directly proportional to Q into mu, mu divide by R. Mu क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे डाइपोल हमने बनाया हुआ है। अच्छा, अब यहाँ पे जो म्यू लिखा है उस म्यू की जगह पे आपको क्या लिखना पड़ेगा, अगर क्यू के फॉर्म में लिखें तो आप लिखोगे, अगर मान लो ये Q1 है तो इसको लिखोगे Q into distance L. ओ भाई, म्यू की जगह पे Q into L का मतलब हुआ नीचे आपको क्या करना पड़ेगा, एक डिस्टेंस की टर्म बढ़ानी पड़ेगी, तभी तो यार ऊपर Q1 into Q1 divide by कोई डिस्टेंस का रिलेशन आएगा, है ना। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, नीचे भी आपको एक एल से मल्टीप्लाई कर देना चाहिए, ठीक है। अगर आपने कर दिया, आपने कर दिया तो आप ऊपर वाली चीज हटा, अब ऊपर वाली चीज हटा दो। अब देखो, अब देखो दिमाग खुलेगा, आपको लगेगा कि हाँ भैया यहाँ पे E is directly proportional to one by R square आएगा। क्या आएगा, आर स्क्वायर. मैंने इसको समझाने का जोखिम उठाया है, शायद आप समझ गए होंगे, देख लेता हूं क्या बोला मैंने। आयन डाइपोल, डाइपोल के केस में डाइपोल मोमेंट चाहिए तो हमने यहाँ पे म्यू लिख दिया, ठीक है। और म्यू को हम क्या लिखेंगे, क्यू इंटू एल। हमें यहाँ पे एनर्जी के टर्म में क्या चाहिए, Q into Q divide by distance चाहिए, है ना। तो वहां पे हम क्या करेंगे, नीचे जब तक एल से मल्टीप्लाई ना करें, डिस्टेंस से मल्टीप्लाई ना करें, तब तक आपका इक्वेशन सेट नहीं बैठेगा। इस वजह से हमें नीचे आर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो नीचे होगा वन बाई आर स्क्वायर. शायद समझ में आया होगा। अब अगला देखते हैं, वैसे याद भी करा दूंगा। यहाँ पे देखो डाइपोल, डाइपोल के केस में क्या बोलोगे, E is directly proportional to R cube. अब तो आप सब समझ में आ चुका होगा मैं आर क्यूब क्यों लिख रहा हूं। अब दो डाइपोल हो गए तो म्यू इंटू म्यू या म्यू इंटू म्यू, मतलब अब म्यू की जगह पर रखो क्यू इंटू एल, उधर Q into L divide by R, तो आर स्क्वायर से नीचे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा।
कई लोगों का दिमाग घूम रहा होगा लेकिन उस बात को छोड़ता हूं। यहाँ पे डायरेक्ट देख लो, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन से ये चीज आएगी। अब आयन इंड्यूस्ड डायपोल इंटरेक्शन से अगर बात करें, यहाँ पे अगर बात करें तो यहीं से अगर आगे जाएंगे तो आपको बोला जाएगा भैया ये देखो आर की पावर फोर, क्या आएगा, आर की पावर फोर। याद करना भी आसान है, चारों लाइन सीक्वेंस में याद रखो। E directly proportional to one by R, one by R cube, यहाँ पे अरे स्क्वायर, फिर क्यूब, फिर फोर। क्या करना है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू पावर, यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे फोर है। वन बाई के अंदर लिखना याद भी रहेगा, समझना है तब भी आपको समझ में आ चुका होगा। अब आइए नेक्स्ट पर। नेक्स्ट है डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल। यहां के केस में, और ये जो आपको अगला दिख रहा है यहाँ के केस में, यहाँ के केस में आपको याद रखना पड़ेगा, इसको शुद्ध रूप से रट्टा मारना पड़ेगा, क्योंकि आपके एनसीईआरटी में जो दिया है वो आपको हमें बताना था, इस वजह देख लीजिएगा। यहाँ पे तो ठीक है, समझ में आता है, इनको समझना कठिन पड़ जाएगा, इनकी कैलकुलेशन बहुत बड़ी बड़ी है, ठीक है, इनको छोड़ते हैं। यहाँ देखो, इन दोनों के केस में पता है क्या लिखा जाएगा, इन दोनों के केस में लिखा जाएगा energy is proportional to one by R की पावर सिक्स। क्या लिखा गया दोनों के लिए, दोनों के लिए। रियली अगर रट्टा मारने वाला बच्चा होगा तो कहेगा यार ये पांचवें नंबर पे है तो आर की पावर फाइव होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। मैं कह रहा हूं कि दोनों के लिए वन बाई आर की पावर सिक्स ही याद रखना है तुम्हें। अच्छा जी, एक लाइन यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया है जो आपके एनसीईआरटी में दिया है और आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको आप पढ़ेंगे, यहाँ की चीज आपको क्लियर हो जाएगी। ये आपके एनसीईआरटी में देखिए मेंशन किया गया है। तो I hope आपको आप, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ हो। याद करने की बात है तो बड़ा आसान काम, ठीक है। चलिए जी आगे बढ़ जाते हैं। आगे क्या पढ़ना है, van der Waals force of attraction, और वहां पे कुछ टर्म्स होंगे किस पे वो डिपेंड करता है। Van der force of attraction जो होता है वो मॉलिक्यूलर मास ऑफ स्पीसीज पे डिपेंड करता है। जो van der Waals force of attraction है वो मॉलिक्यूलर मास ऑफ स्पीसीज पे क्या करता है, डिपेंड करता है, बल्कि ये क्या होता है, प्रोपोर्शनल। अगर मॉलिक्यूलर मास ऑफ स्पीसीज बढ़ता जाएगा तो वहां पे van der Waals force of attraction दो लोगों के बीच में बढ़ता जाएगा। क्यों होगा, थोड़ी देर में लौट। यहां आपके सामने है P S three, A S S three, S B S three. आपको यह बताना है कि यहां पे सबसे ज्यादा van der Waals force of attraction कहां पे होगा। आप कहोगे सर ये देखो ऊपर से नीचे जाएंगे, एटॉमिक नंबर बढ़ेंगे, मास बढ़ेंगे, तो मॉलिक्यूलर मास इनके ज्यादा होंगे विद रिस्पेक्ट टू ऊपर वालों के। इस वजह से यहां पे आप बोलोगे van der Waals force of attraction का ऑर्डर ये आएगा। किसी को कोई समस्या नहीं होगी। अब अगला देखो, यहां के केस में क्या बोला जाएगा, नीचे वाले का सबसे ज्यादा है, किसी को दिक्कत तो van der Waals force of attraction का ऑर्डर भैया ये आएगा। अगले में देख लो S C L H B R H I, यही ऑर्डर आएगा van der Waals force of attraction.
क्यों? क्योंकि मॉलिक्यूलर मास बढ़ रहे हैं। अब देखो एक चीज नोटिस करो, जैसे जैसे नीचे जाओगे साइज बढ़ती जाएगी। ऊपर फॉस्फोरस है छोटा है, एस उससे बड़ा है, एस बी उससे बड़ा है, तो जब साइज बड़ी होगी, अब दो बड़े साइज के लोग, दो बड़े साइज के लोग एक दूसरे को ज्यादा एरिया से इंटरैक्ट करते हैं, ज्यादा एरिया से इंटरैक्ट करते हैं। बोलो है क्या भाई, जब साइज में बड़े होंगे तो वो एक दूसरे के साथ ज्यादा इंटरैक्ट कर पाएंगे और इसी इंटरेक्शन की वजह से वहां पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा होता है। इसी वजह से लिख दिया जाता है कि मॉलिक्यूलर मास ऑफ स्पीसीज बढ़ेगा तो van der Waals force of attraction बढ़ जाएगा। बोलो आनंद आया क्या? आया होगा, आया होगा। अब आ जाते हैं तो हटा देते हैं, है ना। लॉजिक पकड़िए, लॉजिक रटते रटते दिमाग क्या हो जाएगा, दही बन जाएगा, दही। ओके भाई आ जाते हैं यहाँ पे। ये मैंने लिखा है कि van der Waals force of attraction, और देखिएगा आगे जो आपके सामने आ रहा है सरफेस एरिया ऑफ आइसोमर, अभी बताया अभी। अरे यार दोनों के सरफेस एरिया एक दूसरे से ज्यादा इंटरेक्ट होंगे तो क्या होगा वहां पे, van der Waals force of attraction बढ़ेगा। इसका मतलब surface area of the isomer बढ़ाने से, surface area of the isomer बढ़ाने से van der Waals force of attraction क्या होता है, ज्यादा होता है। लॉजिकल लग रहा है, बुद्धि लगाओ मेरे भाई। एग्जाम्पल के तौर पे ये चीज आपको ऑर्गेनिक में बहुत देखने को मिलती है, बहुत सवाल आते हैं। ये देखो क्या, ये मैंने बनाया हुआ है एक दो तीन चार पांच, एन पेंटेन बना दिया। एन पेंटेन को अगर हम इस तरीके से लिखें तो ये भी लिख सकते हैं, है ना। यहाँ पे और यहाँ पे दोनों के केस में मॉलिक्यूलर मास सेम है। ऊपर मैंने क्या कहा, मॉलिक्यूलर मास के बदलने से बदल जाता है। अब मैं क्या कर रहा हूं, मॉलिक्यूलर मास ही सेम रख देता हूं, ठीक है। एक ये बना, एक ये, एक दूसरा आइसोमर बना दिया मैंने, ये तीनों आइसोमर है, मतलब यहाँ पे मॉलिक्यूलर मास की झंझट नहीं है। अब बुद्धि लगानी है सरफेस एरिया पे। ये देखो यहाँ पे सरफेस एरिया ज्यादा है और यहाँ पे सरफेस एरिया बहुत कम। यार स्फेरिकल होते ही क्या हो जाता है, सरफेस एरिया कम हो जाता है। यहाँ पे बहुत कम एरिया है, देखो इतने एरिया, इतने कम एरिया में पूरा का पूरा मॉलिक्यूल आ चुका है। यहाँ देखो इतना पूरा एरिया लगा है, अब उसमें एक मॉलिक्यूल आया, ठीक। अब एक मॉलिक्यूल सामने से एक इसी जैसा मान लो दूसरा मॉलिक्यूल आए, इसी जैसा एक दूसरा मॉलिक्यूल इसी के सामने से आए, चलो बना लेता हूं मैं यहाँ पे एक दूसरा मॉलिक्यूल लेके आ जाऊं मैं, मान लो ये, ठीक। अब अगर ऐसा मॉलिक्यूल मैं लेकर के आऊंगा तो इनके बीच में इंटरेक्शन क्या होगा, ज्यादा होगा। इनके बीच में इंटरेक्शन क्या होगा, ज्यादा होगा। इसका मतलब क्या हुआ, यहां पर ज्यादा इंटरेक्शन आएगा, लेकिन यहां वाले केस में यार ज्यादा नहीं आएगा। यहां के केस में ज्यादा आने का सवाल ही नहीं पैदा होता, क्योंकि मेरे भाई यहां पे क्या है, इनका टोटल एरिया ही इतनी कम है। इसी जैसा दूसरा जब तुम लाओगे, इसी जैसा जब तुम दूसरा लाओगे, ये और ये ज्यादा इंटरेक्ट नहीं कर पाएंगे, लेकिन यहाँ इंटरेक्ट करने का भरपूर मौका है, और जितना ज्यादा इंटरेक्ट करेंगे उतना ज्यादा van der Waals force of attraction होगा। तो I hope आपको समझ में आया हो कि यहां पर क्या ऑर्डर बनेगा। क्या ऑर्डर बनेगा बताओ, क्या ऑर्डर बनेगा बताओ। सारे लोग बोलेंगे कि यहाँ पे क्या ऑर्डर बनेगा। यहाँ पर देखो भैया, इनका सरफेस एरिया ज्यादा है तो यहाँ पे van der Waals force of attraction भी ज्यादा अब आपसे एक सवाल पूछता हूं, अगर मैं पूछूं कि बताओ बॉइलिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट और van der Waal, van der Waal force of attraction के बीच में क्या रिलेशन होना, boiling point and van der Waal force of attraction में क्या रिलेशन होना चाहिए? आप कहोगे सर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। इतना तो मैं मान के चल रहा हूं कि आप समझदार होंगे। अरे भाई, जब दो लोग एक दूसरे से ज्यादा इंटरेक्ट करेंगे तो बॉयल करते वक्त हमें उनको अलग करना है, मतलब हमें ज्यादा एनर्जी डालनी पड़ेगी उनको अलग करके गैस बनाने के लिए। बात समझ में आया क्या? नहीं आया दोबारा बताता हूं यार। बॉइलिंग में आप क्या करते हो, दो मान लो कि दो लोग एक दूसरे के साथ चिपके हुए हैं, लिक्विड स्टेट में प्रेजेंट है, तो हम एनर्जी देंगे और उन दोनों लोगों को अलग कर देंगे, गैस बना देंगे। यही तो करते हैं बॉइलिंग में, है ना। तो इसको करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? और मान लो कहीं पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज्यादा है, अब जब दो लोग एक दूसरे के साथ चिपके हुए हैं, इनको अलग करने के लिए हमें एनर्जी ज्यादा देनी पड़ेगी, तो बॉइलिंग पॉइंट वहां पे ज्यादा आएगा, इस वजह से ये प्रोपोर्शनल होगा। ओहो, इसका मतलब जो मैंने ये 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 ऑर्डर पढ़ा, ये तो बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर है। ओ भाई कमाल हो गया, आपको बॉइलिंग पॉइंट का भी ऑर्डर मिल गया, बॉइलिंग पॉइंट का भी ऑर्डर मिल गया। बोलो ठीक है क्या? बोलो ठीक है क्या? लॉजिकल लग रहा है, मजा आ रहा है। इनमें भी क्या बोलोगे, बॉइलिंग पॉइंट का यही ऑर्डर आएगा जो आप इस समय देख रहे हैं। आगे आ जाते हैं, आगे क्या है भैया, ये देखो van der Waals force of attraction, इसी के अंदर हमें क्या पढ़ना है, ये देखिएगा साइज ऑफ द एटम, ठीक है, साइज ऑफ द एटम यहाँ पे देख लीजिएगा, समझ में आ जाएगा आपको। या आपके सामने मैंने एक टेबल रखी हुई है, बहुत जरूरी है ये सब पढ़ना। टेबल देखो एक बार, यहाँ पे क्या लिखा है मैंने कि हीलियम, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टन और जेनॉन, इसके बाद दिया है रेडॉन। उसके मैंने बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट का क्या लिखा है, एक डेटा लिखा है। रटना है क्या? अरे नहीं रटना मेरे भाई, सुनो सुनो ध्यान से, केवल देखो, ऑर्डर समझो। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कम है, यहाँ पे ज्यादा है, और जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे जाओगे, देखो यहाँ पे क्या दिख रहा है, हर एक चीज यहाँ पे घटती हुई दिख रही है। डेटा देख के समझ में आ रहा है, घट रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे जैसे आप हीलियम से नियॉन, आर्गन, क्रिप्टन की तरफ जाएंगे, आप अगर ऐसे नीचे उतरेंगे तो यहां पर इसका बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, बढ़ेगा। बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, बढ़ेगा। अच्छा, यहां जब आप नीचे जाएंगे तो क्या साइज बढ़ेगा, बताओ क्या साइज बढ़ेगा? आप कहोगे हाँ। और अगर साइज बढ़ेगा तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा, यही तो बोला है मैंने, बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा और साइज बढ़ेगा। क्या बढ़ेगा? बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा और साइज बढ़ेगा। ये तो छोटी सी बात है, इस पर बाद में आ जाऊंगा यार, इसको लॉजिकली समझाने के लिए मैंने ये चीज पहले ही खोल दी, ठीक है। तो ये आपको ये बात समझ में आ गई। सेम कहानी, ऊपर से नीचे जा रहे हो, मेल्टिंग पॉइंट बढ़ रहा है, मेल्टिंग पॉइंट बढ़ रहा है तो साइज के बढ़ने से क्या होगा, मेल्टिंग पॉइंट भी बढ़ेगा। क्या होगा, मेल्टिंग पॉइंट भी।
अब आओ van der Waals force of attraction और साइज ऑफ the atom क्या होते हैं, प्रोपोर्शनल होते हैं। ऑब्वियसली देखो यहाँ पे अगर जेनॉन की बात करें तो एक जेनॉन दूसरे जेनॉन से ज्यादा इंटरेक्ट करेगा क्योंकि उसकी साइज बड़ी, और अगर इनकी साइज बड़ी है वो ज्यादा इंटरेक्ट होंगे, वहां पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा होगा, तो भैया मेरे बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा आएगा। Van der Waals force of attraction के ज्यादा होने की वजह से बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा आता है। आई होप आपको आनंद आया होगा आज की ये सारी चीजें पढ़ करके। मिलते हैं हम आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, जिंदगी में चाहते रहिए। बाय बाय, टेक केयर। और ये सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे, और बाकी अगर आपको नोट्स चाहिए तो आपको वेबसाइट पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा लेट्स स्टडी के सेक्शन के अंदर। Bye bye.